नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपकी सेवा में एक वीडियो लेकर के आ रहा हूं। इस वीडियो में हम लोग नागरी लिपि के विषय में पढ़ेंगे। ठीक है, तो नागरी लिपि के विषय में जानकारी प्राप्त करने के लिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण साबित होगा। तो ठीक है, बिना वक्त बर्बाद किए हुए हम लोग सीधे टॉपिक पे आते हैं। जिस लिपि में यह लेख छपा है, जिस लिपि में यह लेख छपा है उसे हम नागरी या देवनागरी लिपि कहते हैं। तो परिभाषा के तौर पर यह बहुत ही सटीक तरीका है कि हम लोग सबसे पहले वो चीज़ प्रस्तुत कर दें जिस जिसे वो हमने वह नाम प्रदान किया है। आखिर नागरी लिपि है क्या? सबसे सरल भाषा में हम कहेंगे, जिस लिपि में यह लेख छपा है उसे हम नागरी या देवनागरी लिपि कहते हैं। करीब दो सदी पहले पहली बार इस लिपि के टाइप बने। टाइप बने मतलब यह लिपि होगी कैसे, लिखेंगे कैसे, इसके विषय में दो सदी पहले एक प्रकार का टाइप बनाने का प्रयास लोगों ने किया और इसमें पुस्तकें छपने लगीं। टाइप बनने के बाद पुस्तकें छपनी शुरू हुई, इसलिए इसके अक्षरों में स्थिरता आ गई है। क्योंकि इसको एक टाइप मिल गया है इसलिए इसमें स्थिरता आ गई है। हिंदी तथा इसकी विविध बोलियां देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। हिंदी को हम लोग जिस लिपि में लिखते हैं उसे कहते हैं देवनागरी लिपि। तो हिंदी तथा इसकी विविध बोलियां देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। हमारे पड़ोसी देश नेपाल की नेपाली व नेवारी भाषाएं भी इसी लिपि में लिखी जाती हैं। हिंदी के अलावा नेपाल की नेपाली, जिसे हम खसकुरा कहते हैं, व नेवारी भाषाएं भी इसी लिपि में लिखी जाती हैं। मराठी भाषा की लिपि देवनागरी है। मराठी भाषा की लिपि भी देवनागरी है। मराठी में सिर्फ एक अतिरिक्त अक्षर, ये जो अक्षर है आपको जो लौ की तरह मालूम पड़ रहा है, ये मराठी भाषा का अक्षर है जो देवनागरी में नहीं है। तो मराठी भाषा भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, लेकिन इसमें ऐसा अक्षर एक होता है जो देवनागरी में नहीं है। ठीक है, हमने देखा है कि प्राचीन काल में संस्कृत व प्राकृत भाषाओं में यह ध्वनि थी। संस्कृत और प्राचीन भाषाओं में यह ध्वनियाँ थी। यह जो ध्वनि है जो लौ की तरह है यहाँ दिया हुआ, यह संस्कृत और प्राकृत में पहले थी, लेकिन आज की देवनागरी लिपि में यह नहीं है। और इसके लिए अनेक अभिलेखों में अक्षर मिलता है।
देवनागरी लिपि के बारे में एक और महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि संसार में जहाँ भी संस्कृत प्राकृत की पुस्तकें प्रकाशित होती हैं, वे प्रायः देवनागरी लिपि में ही छपती हैं। वैसे विदेशों के कुछ पंडित और उनका अनुकरण करते हुए कुछ भारतीय पंडित भी ऊपर नीचे कुछ चिन्ह जोड़ते हुए रोमन अक्षरों में भी संस्कृत प्राकृत के उद्धरण एवं ग्रंथ छपवाते हैं। गुजराती लिपि देवनागरी से अधिक भिन्न नहीं है। बंगला लिपि प्राचीन नागरी लिपि की पुत्री नहीं तो बहन अवश्य है। हाँ, दक्षिण भारत की लिपियाँ वर्तमान नागरी से काफ़ी भिन्न दिखाई देती हैं, लेकिन यह तथ्य हमें सदैव स्मरण रखना चाहिए कि आज कुछ भिन्न सी दिखाई देने वाली दक्षिण भारत की ये लिपियाँ तमिल, मलयालम और तेलुगु कन्नड़ भी नागरी की तरह प्राचीन ब्राह्मी से ही विकसित हुई हैं। तो ये तमिल, मलयालम और तेलुगु कन्नड़ भी वहीं से आई हैं जहाँ से हम लोगों ने देवनागरी लिपि को प्राप्त किया है। मूल स्रोत एक ही है। तो नागरी की तरह तमिल, मलयालम और तेलुगु कन्नड़ अर्थात दक्षिणी भाषाएं भी, दक्षिण भारत की भाषाएं भी प्राचीन ब्राह्मी लिपि से ही विकसित हुई हैं। मतलब उनका खानदान एक ही है। अभी कुछ समय पहले तक दक्षिण भारत में पोथियाँ लिखने के लिए नागरी लिपि का व्यवहार होता था। दरअसल नागरी लिपि के आरंभिक लेख हमें दक्षिण भारत से ही मिले हैं। नागरी लिपि के जो आरंभिक लेख हमें मिले हैं वे दक्षिण भारत से मिले हैं। दक्षिण भारत की यह नागरी लिपि नंद नंदी नागरी कहलाती थी। कोंकण के शिलाहार, मान्यखेट के राष्ट्रकूट, देवगिरी के यादव तथा विजयनगर के शासकों के लेख नंदी नागरी लिपि में हैं। पहले पहल विजयनगर के राजाओं के लेखों की लिपि को ही नंदी नागरी नाम दिया गया था। पहले पहल पहली बार विजयनगर के राजाओं के लेखों की लिपि को ही नंदी नागरी नाम दिया गया था। यही आगे चलकर देवनागरी लिपि के रूप में प्रसिद्ध हुई। दक्षिण भारत में तमिल, मलयालम और तेलुगु कन्नड़ लिपियों का स्वतंत्र विकास हो रहा था। फिर भी दक्षिण भारत में अनेक शासकों ने नागरी लिपि का इस्तेमाल किया है।
राजराज व राजेंद्र जैसे प्रतापी चोल राजाओं जो ग्यारहवीं सदी में हुए के सिक्कों पर नागरी अक्षर देखने को मिलते हैं। बारहवीं सदी के केरल शासकों के सिक्कों पर वीर केरलस्य जैसे शब्द नागरी लिपि में अंकित हैं। सुदूर दक्षिण से प्राप्त वरगुण का पलियन, पलियम ताम्रपत्र। ताम्रपत्र जो ऐतिहासिक स्रोत है, इतिहास के विषय में पढ़ने के लिए जो साधन है ताम्रपत्र उस उनमें एक है। तो पलियम ताम्रपत्र मिला है वरगुण में, जो नौवीं सदी में है, का है, तो इसमें यह नागरी लिपि में है। इतना ही नहीं, श्रीलंका के पराक्रम बाहु, विजय बाहु बारहवीं सदी में हुए थे, आदि शासकों के सिक्कों पर भी नागरी अक्षर देखने को मिलते हैं। दूसरी ओर उत्तर भारत में अल्पकाल के लिए इस्लामी शासन की नींव डालने वाले महमूद गजनवी ग्यारहवीं सदी पूर्वार्ध के लाहौर के टकसाल में डाले गए चांदी के सिक्कों पर भी हम नागरी लिपि के शब्द देखते हैं। इन सिक्कों पर एक तरफ कुफी लिपि कुफी लिपि में कलना अंकित है तो दूसरी तरफ नागरी लिपि में अंकित है। अव्यक्तम एकम मुहम्मद अवतार नृपति महमूद। ये सिक्के दस सौ अट्ठाईस ईस्वी में शुरू किए गए थे। स्मरण रहे कि लगभग इसी समय के दक्षिण के चोल राजाओं के सिक्कों पर भी नागरी लिपि में लिखे गए शब्द देखने को मिलते हैं। महमूद गजनवी के बाद के मुहम्मद गोरी, अलाउद्दीन खिलजी, शेर शाह आदि शासकों ने भी अपने सिक्कों पर नागरी शब्द खुदवाए हैं। बादशाह अकबर ने ऐसा सिक्का चलाया था जिस पर राम सीता की आकृति है और नागरी लिपि में राम सिया शब्द अंकित है। उत्तर भारत में मेवाड़ के गुहिल, सांभर अजमेर के चौहान, कन्नौज के गाहड़वाल, काठियावाड़, गुजरात के सोलंकी, आबू के परमार, जेवा मुक्ति, बुंदेलखंड के चंदेल तथा त्रिपुरा के कलचुरी शासकों के लेख नागरी लिपि में ही हैं। उत्तर भारत की इस नागरी लिपि को हम देवनागरी के नाम से जानते हैं। इस प्रकार से उत्तर भारत में मुख्य रूप से प्रचलित यह लिपि देवनागरी के नाम से प्रसिद्ध है।
उपर्युक्त जानकारी से स्पष्ट हो जाता है कि ईसा की आठवीं नौवीं सदी में नागरी लिपि का प्रचलन सारे देश में था। यह एक सार्वदेशिक लिपि थी। गुप्त काल की ब्राह्मी लिपि तथा बाद में सिद्धम लिपि के अक्षरों के सिरों पर छोटी आड़ी लकीरों या छोटे ठोस त्रिकोण हैं, लेकिन नागरी लिपि की मुख्य पहचान यह है कि इसके अक्षरों के सिरों पर पूरी लकीरें बन जाती हैं और ये सिरोरेखाएं उतनी ही लंबी रहती हैं जितनी कि अक्षरों की चौड़ाई होती है। हाँ, कुछ लेखों के अक्षरों के सिरों पर अब भी कहीं-कहीं त्रिकोण दिखाई देते हैं। दूसरी स्पष्ट विशेषता यह है कि हम प्रा, कि इस प्राचीन नगरी के अक्षर आधुनिक नगरी से आधुनिक नागरी से मिलते जुलते हैं और इन्हें आसानी से थोड़े अभ्यास के बाद पढ़ा जा सकता है। हम बता चुके हैं कि दक्षिण भारत से नागरी, नंदी नागरी नागरी लिपि के लेख आठवीं सदी से मिलने लग जाते हैं और उत्तर भारत से नौवीं सदी से। लेकिन हम यह नहीं कह सकते कि अमुक निश्चित समय से ही नागरी लिपि की शुरुआत होती है, अर्थात एकदम श्योर एंड सर्टेन डेट बताना, टाइम बताना मुश्किल है। लेकिन उत्तर और दक्षिण दोनों क्षेत्रों में देवनागरी लिपि के अस्तित्व हमें प्राप्त हुए हैं। नागरी जैसे अक्षर कुछ पुराने लेखों में दिखाई देते हैं और पुरानी शैली के कुछ अक्षर नागरी लेखों में भी दिखाई देते हैं। अब हमें यह देखना है कि इस नई लिपि को नागरी, देवनागरी या नंदी नागरी क्यों कहते हैं। नागरी नाम की उत्पत्ति तथा उसके अर्थ के बारे में विद्वानों में बड़ा मतभेद है। एक मत के अनुसार गुजरात के नागर ब्राह्मणों ने पहले पहल इस लिपि का इस्तेमाल किया, इसलिए इसका भी इसका नाम नागरी पड़ा। इस मत को स्वीकार करने में अनेक अड़चने हैं। एक अन्य मत के अनुसार बाकी नगर सिर्फ नगर हैं, परंतु काशी देवनगरी है, इसलिए काशी में प्रयुक्त लिपि का नाम देवनागरी पड़ा। स्पष्ट स्पष्टतः यह एक संकुचित मत है। यह एक छोटे छोटा विचार हुआ, संकुचित मत है। किसी खास क्षेत्र के नाम पर किसी भाषा को नामित करना कहीं से सही मालूम नहीं पड़ता है। अल बैरूनी जो विदेशी था, जो भारत आया था, उसने अपनी किताब 1030 ईस्वी में उसने लिखी थी किताब, ग्रंथ था उसका ये, उसमें उसने लिखा है कि मालवा में नागर लिपि नागर लिपि का इस्तेमाल होता है। अतः यह स्पष्ट है कि एक हज़ार ईस्वी के आसपास नागर या नागरी नाम अस्तित्व में आ चुका था। दरअसल यह शब्द और भी कुछ पहले अस्तित्व में आ चुका था। इतना निश्चित है कि यह नागरी शब्द किसी नगर अर्थात बड़े शहर से संबंधित है। पाद ताड़ितकम नामक एक नाटक से जानकारी मिलती है कि पाटलिपुत्र पटना को नगर कहते थे। हम यह भी कह जानते हैं कि स्थापत्य की उत्तर भारत की एक विशेष शैली को नागर शैली कहते हैं। अतः नागर या नागरी शब्द उत्तर भारत के किसी बड़े नगर से संबंध रखता है। संभव नहीं है, असंभव नहीं कि यह बड़ा नगर प्राचीन पटना ही हो। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का व्यक्तिगत नाम देव था, इसलिए गुप्तों की राजधानी पटना को देवनगर भी कहा जाता होगा। देवनगर की लिपि होने से उत्तर भारत की प्रमुख लिपि को बाद में देवनागरी नाम दिया गया होगा, लेकिन यह सिर्फ एक मत हुआ। हम सब प्रमाण नहीं बता सकते कि यह देवनागरी नाम कैसे अस्तित्व में आया। ये ऐतिहासिक स्रोत हैं जो गाथाओं, लोक कथाओं आदि के आधार पर विकसित है। ईसा की चौदहवीं पंद्रहवीं सदी के विजयनगर के शासकों ने अपने लेखों की लिपि को नंदी नागरी कहा है। विजयनगर के राजाओं के लेख कन्नड़, तेलुगु और नागरी लिपि में मिलते हैं। जानकारी मिलती है कि विजयनगर के राजाओं के शासनकाल में ही पहले पहल वेदों को लिपिबद्ध किया गया था। ये वेदों, जो वेद होते हैं हिंदू धर्म में, जो वेद हैं, तो ये भारत की महान पुस्तकें, इनके लिए भी ये कहा जाता है कि विजयनगर के राजाओं के शासनकाल में ही इन वेदों को पहली बार लिपिबद्ध, रिटन फॉर्म प्रदान किया गया था, लिपिबद्ध किया गया था। यह वैदिक साहित्य निश्चय ही नागरी लिपि में लिखा गया होगा। विद्वानों का यह भी मत है कि वाकाटकों और राष्ट्रकूटों, ये राजवंश थे, वाकाटक और राष्ट्रकूट के समय के महाराष्ट्र के प्रसिद्ध नंदी नगर, आधुनिक नांदेड़ की लिपि होने के कारण इसका नाम नंदी नगरी, नंदी नागरी पड़ा। लेकिन हमें नामकरण के इस झंझट में अधिक नहीं पड़ना चाहिए। यह किसी नगर विशेष की लिपि नहीं थी, क्योंकि ईसा की आठवीं से ग्यारहवीं सदियों में हम नागरी लिपि को पूरे देश में व्याप्त देखते हैं। उस समय यह एक सार्वदेशिक लिपि थी। देश भर से नागरी लिपि के बहुत सारे लेख मिले हैं। इस नागरी लिपि के उदय के साथ भारतीय संस्कृति भारतीय इतिहास व संस्कृति के एक नए युग की शुरुआत होती है। भारत इस्लाम के संपर्क में आता है और बाद में तेरहवीं सदी से इस्लामी शासकों का शासन आरंभ होता है। नए संप्रदाय अस्तित्व में आते हैं। भारतीय समाज एवं बहुत से संप्रदायों को एक व्यापक नाम मिलता है, हिंदू समाज एवं हिंदू धर्म। ये ऐतिहासिक व्याख्या है, ये भारतीय समाज के विकास का। उसी संदर्भ में भाषा और लिपि के विकास की बात भी हो रही है। नागरी लिपि के साथ साथ अनेक प्रादेशिक भाषाएं भी जन्म लेती हैं। आठवीं नौवीं सदी से आरंभिक हिंदी का साहित्य मिलने लग जाता है। हिंदी के आदि कवि सरहपाद, सरहपाद जो हिंदी के आदि कवि थे, आठवीं सदी में इनका प्रादुर्भाव था के दोहा कोश की तिब्बत, ये आदि कवि थे सरहपाद जी, इनका लिखा है दोहा कोश कि तिब्बत से जो हस्तलिपि मिली है, हस्तलिपि वह दसवीं ग्यारहवीं सदी की लिपि में लिखी गई है। नेपाल से और भारत के जैन भंडारों से भी इस काल की बहुत सारी हस्तलिपियां मिली हैं। इसी काल में भारतीय आर्य भाषा, भारतीय आर्य भाषा परिवार की आधुनिक भाषाएं जैसे मराठी, बंगला आदि जन्म ले रही थीं। इस समय से इन भाषाओं के लेख भी मिलने लग जाते हैं। दक्षिण भारत की द्रविड़ भाषा परिवार की भाषाएं विशेषतः तमिल भाषा अधिक प्राचीन है, प्राचीन हैं, लेकिन इन भाषाओं के लेख भी इसी समय से मिलने लग जाते हैं। इन भाषाओं के लिए दक्षिण भारत में विकसित ब्राह्मी लिपि का कुछ स्वतंत्र विकास हो रहा था, परंतु दक्षिण भारत में नागरी लिपि का भी खूब व्यवहार था। दरअसल नागरी के आरंभिक लेख हमें विंध्य पर्वत के नीचे के दक्षिण प्रदेश से ही मिलते हैं। अनेक विद्वानों का मत है कि दक्षिण भारत में नागरी लिपि का प्राचीनतम लेख राष्ट्रकूट राजा दांतीदुर्ग, राजा दंतीदुर्ग का सामागढ़ दानपत्र, सामागढ़ दानपत्र दांतीदुर्ग, दंतीदुर्ग ने ही राष्ट्रकूट शासन की नींव डाली थी। ये राष्ट्रकूट शासक मूलतः कर्नाटक के रहने वाले थे और इनकी मातृभाषा कन्नड़ थी, परंतु वे खानदेश विदर्भ में बस गए थे। दांती दंतीदुर्ग के बाद उसका चाचा कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूटों की गद्दी पर बैठा। इसी कृष्ण के शासनकाल में एलोरा, प्राचीन एलापुर, वेरुल में अनुपम कैलाश मंदिर पहाड़ को काट कर बनाया गया था।
ये इसी कृष्ण राजा के समय में एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण हुआ, जो पहाड़ को काट कर बनाया गया था। कृष्ण के कुछ लेख भी मिले हैं। नौवीं सदी में अमोघ वर्ष एक प्रख्यात राष्ट्रकूट राजा हुआ। इसी अमोघ वर्ष ने राष्ट्रकूट की नई राजधानी मान्यखेट मालखेड़ जगह पर की नींव डाली। अमोघ वर्ष के शासनकाल में ही जैन गणितज्ञ महावीराचार्य ने गणित सार संग्रह की रचना की थी। तो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है इसमें। जैसे अमोघ वर्ष के शासनकाल में ही जैन गणितज्ञ महावीराचार्य ने गणित सार संग्रह की रचना की थी। ईसा की आठवीं सदी में पश्चिम महाराष्ट्र के कोंकण प्रदेश में शिलाहारों का राज्य स्थापित हो गया था। ग्यारहवीं सदी में इनकी एक शाखा का राज्य कोल्हापुर सातारा प्रदेश में भी स्थापित हो गया था। इन शिलाहारों के अनेक नागरी लेख मिले हैं। ग्यारहवीं सदी से नागरी लिपि में प्राचीन मराठी भाषा के लेख मिलने लग जाते हैं। अक्षी कुलाबा जिला से शिलाहार शासक केशीदेव का, केशीदेव प्रथम राजा थे, का एक शिलालेख जो दस सौ बारह ईस्वी में लिखा हुआ है, मिला है, जो संस्कृत मराठी भाषाओं में है और इसकी लिपि नागरी है। परंतु दिव्य आगर रत्नागिरी जिला ताम्रपट पूर्णतः मराठी में है। इसे मराठी का आद्य लेख माना जाता है। नागरी लिपि में लिखा गया यह ताम्रपट दस सौ एक हजार साठ ईस्वी का है। कर्नाटक प्रदेश का श्रावण श्रवण बेलगोल स्थान जैनों का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। यहाँ गोमटेश्वर का भव्य पुतला खड़ा है। इस स्थान से विविध भाषाओं और लिपियों के अनेक लेख मिले हैं। यह है श्री गंगराजे सुत्ताले करवियले। श्री गंग राजा ने परकोटा बनवाया। यह एक अन्य नागरी लेख में लिखा है, श्री चाकुंड चावुंड राजे करवियले। ये लेख दक्षिणी शैली की नागरी लिपि में है। देवगिरी के यादव राजाओं के नागरी लिपि में बहुत सारे लेख मिलते हैं। यादव राजा रामचंद्र तेरहवीं सदी के ताम्रपत्र में ए और ओ की मात्राएं अक्षर की बाईं ओर हैं। ए और ओ की मात्राएं अक्षर की अक्षरों की बाईं ओर हैं। कल्याण के पश्चिमी चालुक्य नरेशों के लेख भी नागरी लिपि में हैं।
उड़ीसा में ब्राह्मी की एक विशेष शैली कलिंग लिपि का अस्तित्व था, परंतु गंग वंश के कुछ शासकों के लेख नागरी लिपि में भी मिलते हैं। नागरी लिपि के लेख न केवल पश्चिम तथा पूर्व भारत से बल्कि सुदूर दक्षिण भारत से भी मिले हैं। दक्षिण भारत के पांड्य प्रदेश से राजा वरगुण के पलियम ताम्रपत्र मिले हैं। प्रथम ताम्रपत्र तमिल से शुरू होता है, परंतु इसकी दूसरी ओर से नागरी लिपि संस्कृत भाषा का लेख शुरू होता है। यह ईसा की नौवीं सदी का है। उत्तर भारत में पहले पहल गुर्जर प्रतिहार राजाओं के लेखों में नागरी लिपि देखने को मिलती है। अनेक विद्वानों का मत है कि यह गुर्जर प्रतिहार बाहर से भारत आए थे। ईसा की आठवीं सदी के पूर्वार्ध में आवंती प्रदेश में इन्होंने अपना शासन खड़ा किया और बाद में कन्नौज पर भी अधिकार कर लिया। मिहिर भोज, महेंद्रपाल और आदि प्रख्यात प्रतिहार शासक हुए। मिहिर भोज 840 से इक्यासी ईस्वी की ग्वालियर प्रशस्ति नागरी लिपि संस्कृत भाषा में है। धारा नगर धारा नगरी का परमार शासक भोज अपने विद्यानुराग के लिए इतिहास में प्रसिद्ध है। धारा नगरी का एक राजा था जो परमार वंश का था। उस शासक का नाम था भोज। वह अपने विद्या प्रेम के लिए, विद्या के प्रति लगाव के लिए इतिहास में प्रसिद्ध है। परंतु इस शासक के बहुत कम अभिलेख मिले हैं, लेकिन अभिलेख जो प्राप्त हुए हैं इस शासन के, वो बहुत कम हुए हैं, बहुत कम मात्रा में हैं। इस राजा के बांसवाड़ा और बेतमा दान पत्र क्रमशः कोंकण विजय और कोंकण विजय पर्व के अवसरों पर दिए गए थे। बेतमा इंदौर के समीप है, दान पत्र है उसमें दस सौ बीस, एक हज़ार बीस ईस्वी का है वह कौन? बेतमा का दानपत्र। हमने उन्हीं आरंभिक नागरी लेखों की संक्षिप्त चर्चा की है जो देश के विभिन्न भागों से मिले हैं। बारहवीं सदी के बाद हम उत्तर भारत के सभी हिंदू शासकों को देवनागरी लिपि का इस्तेमाल करते हुए देखते हैं। हमने यह भी देखा है कि कुछ इस्लामी शासकों ने भी अपने सिक्कों पर नागरी लेख अंकित किए हैं। तो मेरे दोस्तों, ये नागरी लिपि, देवनागरी लिपि के विषय में जानकारी है, ये आपसे मैंने शेयर किया। मुझे लगता है कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मैं हमेशा आता रहता हूँ, फिर नए वीडियो के साथ आऊँगा जिसमें इस पाठ से संबंधित प्रश्नोत्तर भी होंगे। Thank you for viewing, have a nice day. आपका दिन मंगलमय हो।